Hello everyone, welcome to special study. आज के इस स्पेशल वीडियो में political party मतलब कि जितने भी राजनीतिक दल हैं उनसे बनने वाले जितने भी टॉप एमसीक्यू हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं जो कि अभी तक पिछली एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, उन सभी को इस वीडियो में वन बाय वन कवर करने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इस टॉपिक से आपको अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में दलीय व्यवस्था किस प्रकार की है? तो याद रखिएगा जो भारत में दलीय व्यवस्था है दोस्तों वो बहुदलीय प्रकार की है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र का कार्य संचालन किसके अभाव में असंभव है? तो किसके अभाव में असंभव है? राजनीतिक दल के। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर फिर से राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा, भारत में दलीय व्यवस्था की प्रमुख विशेषता क्या है? तो कौन कौन सी प्रमुख विशेषता है दोस्तों? जो ऑप्शन नंबर ए दिया है, अधिकांश दल प्रधानतः धर्म, भाषा एवं जाति पर आधारित है, तो ये उसकी विशेषता है। विभिन्न राजनीतिक दलों की नीतियों एवं कार्यक्रमों में काफ़ी समानता है, तो ये भी एक विशेषता है उसकी। विभिन्न क्षेत्रीय या राज्य स्तरीय राजनीतिक दलों की भरमार है, तो ये भी एक प्रमुख विशेषता है भारतीय दल की। तो उपयुक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कथन ए बोल रहा है भारत में स्थायी दल दलीय व्यवस्था नहीं है और कारण आर जो दिया गया है राजनीतिक दलों की संख्या बहुत अधिक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए और आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या है, मतलब ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। कम से कम कितने राज्यों में राज्य स्तरीय पार्टी की हैसियत रखने वाली राजनीतिक दल को राष्ट्रीय पार्टी की मान्यता दी जाती है? तो टोटल कितनी पार्टी को दी गई है? तो चार पार्टी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। आगे बढ़ते हैं, किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल अथवा प्रादेशिक दल के रूप में मान्यता कौन देता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपकी एग्जाम के लिए, तो निर्वाचन आयोग इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं। किसी राजनीतिक दल का रा, राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है तो कब दी जाती है दोस्तों? जब उसे चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय राजनीतिक दल के रूप में मान्यता दी गई हो। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा और ये कई बार एग्जाम में देखने को मिला है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, भारत में कोई भी राजनीतिक दल राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर सकता है यदि वह राज्य स्तर का दल है कम से कम। तो कितने राज्यों का दल होना चाहिए वह? चार राज्यों का। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल के रूप में तभी मान्यता प्राप्त हो सकती है जबकि आम चुनाव में उसे कम से कम चार राज्यों में कुल कितना प्रतिहात मत प्राप्त हुआ हो। तो कितने परसेंट मत प्राप्त हुआ दोस्तों? चार परसेंट इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की बात कर लेते हैं। भारत में राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए किसी दल को कम से कम कितने मत प्राप्त होने चाहिए? तो कम से कम कितने मत प्राप्त होने चाहिए? चार परसेंट वैध मत, ठीक है, अथवा अधिक राज्यों में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में दलीय पद्धति की एक विशेषता है। तो कौन सी विशेषता है? बहुदलीय पद्धति। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल का दर्जा प्रदान किया गया है? तो कितने दलों को प्रदान किया गया है? चौदह इसका सही आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपकी एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात कर लेते हैं। वर्तमान समय में देश में राष्ट्रीय दलों की कुल संख्या कितनी है? तो कितनी है दोस्तों? सात इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक क्षेत्रीय दल है? तो कौन एक क्षेत्रीय दल है दोस्तों? अकाली दल इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करें, किसी राजनीतिक दल को पंजीकृत दल की स्थिति पाने के लिए कम से कम कितने प्रतिशत मत पाने चाहिए? तो कम से कम कितने प्रतिशत मत पाने चाहिए? चार परसेंट इसका सही आंसर होगा। देख सकते हो एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है ये भी। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बस ध्यान से वीडियो को देखिएगा अंत तक। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारतीय जनता पार्टी किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? तो किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो राष्ट्रीय जनता जनतांत्रिक गठबंधन का एक प्रमुख हिस्सा है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर सही मिलान करना है आपको। कौन सी पार्टी से कौन सा राज्य संबंधित है आपको बताना है। तो जो शेतकर कामगार पार्टी है दोस्तों, ये महाराष्ट्र से संबंधित है। पट्टाली मक्कल कत्ची जो पार्टी है ये पांडिचेरी से संबंधित है। रिवॉल्यूशनरी रिवॉल्यूशनरी पीपुल्स पार्टी की बात करें तो ये केरल से संबंधित है। और जो नेशनल कॉन्फ्रेंस जो पार्टी है ये जम्मू कश्मीर से संबंधित है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। अठारह नंबर क्वेश्चन की बात करें, भारतीय साम्यवादी दल का विभाजन दो दलों सीपीआई और सीपीआईएम में किस वर्ष में हुआ था? तो ये हुआ था 1964 में। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। 19 नंबर क्वेश्चन की बात करें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किस वर्ष हुआ था? तो किस वर्ष हुआ था दोस्तों? तो 1885 में हुआ था, आपको पता होना चाहिए। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, याद रखिएगा। 20 नंबर क्वेश्चन की बात करें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह है तो कौन सा है? ये तो आपको पता होगा, पंजा इसका सही आंसर हो जाएगा।
ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? तो इसका आंसर भी आई I think आप सभी को पता है, कमल इसका सही आंसर होगा। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित चुनाव चिन्हों में से कौन सा चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा विधानसभा चुनावों में एक से अधिक राजनीतिक दलों के लिए आरक्षित है? तो कौन सा चुनाव चिन्ह? हाथी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन की बात करें, धनुष एवं तीर निशान है तो किस पार्टी का जो चुनाव चिन्ह है धनुष एवं तीर? तो ये है झारखंड मुक्ति मोर्चा का। आगे बात करते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई का अस्तित्व किस वर्ष हुआ है? तो किस वर्ष हुआ है दोस्तों? 1925 में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व कब आया था? तो 1925 इसका सही आंसर है। आगे देखते हैं, भारत में मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो कब हुई थी मुस्लिम लीग की स्थापना? इसका सही आंसर हो जाएगा 1906। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है तो याद रखिएगा। 26 नंबर क्वेश्चन है, गांधीवाद समाजवाद किस राजनीतिक दल का वैचारिक नारा है? तो किसका वैचारिक नारा है दोस्तों? भाजपा का। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 27 नंबर क्वेश्चन है, किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल को चुनाव आयोग द्वारा चुनाव चिन्ह आवंटन के निर्णय के विरुद्ध निम्न में से कहाँ अपील की जा सकती है? तो कहाँ अपील की जा सकती है? सर्वोच्च न्यायालय में। अगला क्वेश्चन है, किसी राजनीतिक दल का चुनाव चिन्ह उन्नीस सौ बावन के आम चुनाव से अब तक अपरिवर्तित रहा है, तो किस राजनीतिक दल का रहा है? सीपीआई इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, 29 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, पशु पक्षी चुनाव चिन्ह रहने के कारण निर्वाचन आयोग के आदेश निर्देश निर्देश अनुसार किस राजनीतिक दल ने सर्वप्रथम नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में उन्नीस सौ चौरानवे में अपना चुनाव चिन्ह बदला? तो किस आयोग ने बदला था दोस्तों? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फॉरवर्ड ब्लॉक। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट होगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, तेलुगु देशम पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? तो जो तेलुगु देशम पार्टी है उसका चुनाव चिन्ह है साइकिल। आगे बढ़ते हैं, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक दल राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? तो ये चारों में से आपको पता होगा, ये चारों में से कोई भी राष्ट्रीय दल नहीं है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में किसने किसके विघटन से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ था? तो किसके विघटन के पश्चात राष्ट्रीय राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ है? तो कांग्रेस पार्टी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
आगे बढ़ते हैं, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा दल न तो मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय दल है न ही मध्य प्रदेश राज्य के लिए मान्यता प्राप्त है? तो गोंडवाना गण गणतंत्र पार्टी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? तो क्षेत्रीय राजनीतिक दल कौन सा है? अकाली दल इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी के गठन के पश्चात इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसके प्रथम अध्यक्ष थे दोस्तों एम बी वाजपेयी, इसका सही आंसर होगा, ठीक है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, दलविहीन लोकतंत्र के पक्ष में कौन था? तो दलविहीन लोकतंत्र के जो पक्ष में था वो था Jayaprakash Narayan, option number A यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, राजनीतिक दल निम्नलिखित में से किसके लिए जरूरी है? तो राजनीतिक दल लोकतंत्र के लिए जरूरी है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन की बात करें, वह भारतीय राजनीतिक दल कौन सा है जिसकी स्थापना ताशकंद में हुई थी? तो किसकी स्थापना ताशकंद में हुई थी? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस राजनीतिक दल की स्थापना स्वतंत्रता से पूर्व हुई थी? तो किसकी हुई थी? भारतीय साम्यवादी दल, इसका सही आंसर हो जाएगा, जिसकी स्थापना स्वतंत्रता से पूर्व हुई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना बी आर अंबेडकर द्वारा की गई थी? तो किसकी स्थापना की गई थी? स्वतंत्र श्रमिक दल, इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक राजनीतिक दल नहीं है? तो कौन सा राजनीतिक दल नहीं है? राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन, इसका सही आंसर होगा option number B. Forty two number question है, भारत के किस राज्य में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी? तो किस राज्य में बनी थी? केरल, इसका सही आंसर होगा। पूछा गया क्वेश्चन है तो याद रखिएगा। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, केंद्र में पहली गैर कांग्रेसी सरकार किस वर्ष बनी थी? तो किस वर्ष बनी थी? 1977 में बनी थी पहली गैर कांग्रेसी सरकार। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को कब स्थापित किया गया था? तो कब स्थापित किया गया था? 1999 में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। 45 नंबर क्वेश्चन है, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो किस किस वर्ष में किया गया था? 2012 में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो दोस्तों 46 नंबर क्वेश्चन है, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम की स्थापना कब किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी सी एन अन्नादुरई ने। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 47 नंबर क्वेश्चन है हमारा, भारतीय राजनीतिक पार्टी सीपीआई का पूरा नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो इसका फुल फॉर्म क्या है सही? कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है तो याद रखिएगा। आगे बढ़ रहे हैं, 48 नंबर क्वेश्चन है हमारा, भारतीय राजनीतिक पार्टी बसपा मतलब बीएसपी का पूरा नाम क्या है? काफ़ी बार एग्जाम में ये भी देखने को मिला है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहुजन समाज पार्टी, और ये आपको पता भी होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राजनीतिक पार्टी एआईटीसी का पूरा नाम क्या है? तो एआईटीसी का पूरा नाम है all India Trinamool Congress. Important question रहेगा आपकी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके मोटिवेट जरूर कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और आपको बता दूं कि आपने हमारे पुराने वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो मैंने Indian Geography को कंप्लीट टॉपिक वाइज एमसीक्यू के रूप में कवर किया है, और पॉलिटी के भी कई सारे मैंने टॉपिक्स ऑलरेडी मैंने एमसीक्यू के रूप में कवर करवा चुका हूं। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो ऊपर दिए गए आई लिंक पर जाकर उन वीडियोस को जरूर देखिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।